में ग्वालियर चंबल अंचल के हारने वाले bjp congress के एक दर्जन से ज्यादा नेताओं की नजर अब लोकसभा पर है। विधानसभा में हारने के बाद दिग्गज नेता अब लोकसभा का टिकट पाने की कवायद में जुटे हुए हैं। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
लोकसभा चुनाव में अब 6 महीने से भी कम समय बचा है और ऐसे में congress और bjp के दावेदार लोकसभा टिकट के लिए दावेदारी में जुटे हैं। खास बात यह है कि विधानसभा चुनाव 2023 में हारने वाले congress और bjp के दिग्गजों की नजर लोकसभा टिकट पर टिक गई है। आपको बताते हैं कौन से दिग्गज हारने के बाद लोकसभा टिकट हासिल करने के लिए मशक्कत करेंगे। ग्वालियर चंबल में लोकसभा की 4 सीटों पर अब दिग्गजों की सीधी नजर है। ग्वालियर लोकसभा सीट congress से लाखन सिंह यादव, प्रवीण पाठक और साथ ही सुनील शर्मा दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। bjp से भारत सिंह कुशवाहा, माया सिंह और नरोत्तम मिश्रा दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। मुरैना श्योपुर लोकसभा सीट congress से डॉक्टर गोविंद सिंह, बैजनाथ कुशवाहा दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। bjp से अरविंद भदौरिया, भारत सिंह कुशवाहा और गिरिराज दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। गुना शिवपुरी लोकसभा सीट congress से केपी सिंह, लक्ष्मण सिंह और गोपाल सिंह दग्गी राजा दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। bjp से नरोत्तम मिश्रा, महेंद्र सिंह सिसोदिया दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। भिंड दतिया लोकसभा सीट bjp से लाल सिंह आर्य, इमरती देवी, घनश्याम पिरोनिया दावेदारी करते नजर आ सकते हैं और congress से प्रागीलाल जाटव, पंकज कनेरिया दावेदारी करते नजर आ सकते हैं। ग्वालियर चंबल अंचल की 34 सीटों पर हारने वाले bjp के 8 पूर्व मंत्री और 2 पूर्व विधायक लोकसभा चुनाव के लिए टिकट की दौड़ में नजर आएंगे। वहीं bjp का कहना है कि पार्टी के लिए काम करने वाले नेताओं को दावेदारी का हक है, टिकट का फैसला करना पार्टी का काम है।
ये सब बड़े जनाधार वाले नेता हैं, व्यापक उनका जनाधार है, लोकप्रिय नेता हैं और निश्चित तौर पर पार्टी इनका उपयोग करेगी और पार्टी के लिए एक निधि के समान है। अब वो लोकसभा चुनाव के रूप में उनका उपयोग करती है या संगठन में कहीं करती है, संगठन को निर्णय लेना है। उनके समर्थकों की, कार्यकर्ताओं की राय अलग हो सकती है, संगठन की राय अलग हो सकती है। संगठन ही तय करेगा अंततः कि हमें उनका क्या उपयोग करना है और जो सर्वाधिक अच्छा उपयोग होगा उनका, जहाँ सर्वाधिक वो उपयुक्त होंगे, संगठन उनका वैसा प्रयोग करेंगे।
वहीं ग्वालियर चंबल अंचल से हारने वाले congress के 10 बड़े नेता भी लोकसभा चुनाव में टिकट के लिए दावेदारी के तौर पर नजर आने वाले हैं और congress का कहना है कि हर नेता कार्यकर्ता टिकट की उम्मीद रखता है, हम लोकसभा के लिए पूरी ताकत से मैदान में उतरेंगे।
देखिए, टिकट मांगने का अधिकार तो congress पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ता का है, लेकिन congress पार्टी जिताऊ और दमदार उम्मीदवारों को इस बार लोकसभा चुनाव में उतारेगी और आप देखेंगे कि इस लोकसभा चुनाव में congress पार्टी बेहतर प्रदर्शन ग्वालियर अंचल में करने जा रही है। मैंने पहले ही कहा, टिकट मांगना सबका अधिकार है, लेकिन congress पार्टी इस बार जिताऊ और दमदार उम्मीदवार को प्रत्याशी बनाएगी और ये सब आपको लोकसभा चुनाव नजदीक आते ही दिखाई देने लगेगा।
ग्वालियर चंबल अंचल में लोकसभा की 4 सीटों पर congress और bjp के दिग्गज इस बार टिकट के लिए जोर आजमाइश करेंगे, तो वहीं पुराने और नए चेहरे भी टिकट के लिए अपनी दावेदारी खुलकर मैदान में दिखाएंगे। ऐसे में माना जा सकता है कि लोकसभा चुनाव के लिए दोनों पार्टियों में टिकट की ये दौड़ दिलचस्प होने वाली है। ग्वालियर से News 24 madhya pradesh Chhattisgarh के लिए करण मिश्रा की रिपोर्ट।